बिंदु ई ए डी का मध्य बिंदु है, तो यहाँ बिंदु ई ए डी का मध्य बिंदु है, ए ई और डी ई बराबर है। क्या बिंदु ई बी सी का मध्य बिंदु है? तो हमें साबित करना है कि, या हमें ढूंढना है कि क्या बिंदु ई बी सी का मध्य बिंदु है, यानी कि बी ई और सी ई बराबर हैं या नहीं। और हमें एक और बात यहाँ दी गई है कि जो बी ए रेखाखंड है या बी ए भुजा है वो डी सी के समांतर है। तो चलो शुरू करते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले मुझे तो यहाँ दो त्रिभुज दिख रहे हैं और यहाँ पर इन दोनों ही त्रिभुज में जो ए ई है और जो डी ई है वो तो बराबर है, यानी एक भुजा बराबर है। और यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि ये वाला जो कोण है ये बराबर होगा ये वाले कोण के, क्योंकि ये दोनों है ऊर्ध्वाधर शीर्ष कोण। तो मैं कह सकता हूं कि जो कोण है ए ई बी इस त्रिभुज में और जो कोण है डी ई सी इस त्रिभुज में, वो दोनों सर्वांगसम है। तो मैं यहां लिखता हूं कि जो कोण है, कोण ए ई बी वो सर्वांगसम है, वो सर्वांगसम है कोण डी ई सी के, कोण डी ई सी के, क्योंकि ये दोनों हैं ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण। अब अगर तुम देखो तो ये दोनों त्रिभुजों में ये एक भुजा ये एक भुजा बराबर हो चुकी है और ये एक कोण ये एक कोण बराबर हो चुका है। अगर मैं एक और कोण बराबर साबित कर दूं तो ये दोनों त्रिभुज तो सर्वांगसम हो जाएंगे। तो उसके लिए जरा देखो तो यहाँ हमें दो समांतर रेखाएं दी गई हैं, बी ए और डी सी। तो अब अगर इस बी ए और डी सी को जरा मैं यहाँ बड़ा खींच लेता हूँ तो इसे बी ए और इस डी सी को जरा यहाँ मैंने बड़ा खींच लिया, ये दोनों यहाँ पर समांतर रेखाएं हैं। और इसके साथ साथ अगर तुम इस बी सी को देखो तो बी सी तो यहाँ पर हो जाएगी एक तिर्यकछेदी रेखा, और ऐसी स्थिति में जो ये वाला कोण है वो बराबर होगा ये वाले कोण के, क्योंकि ये दोनों होंगे एकांतर कोण। तो मैं यहाँ लिखता हूं कि जो कोण ए बी ई है वो बराबर है, सर्वांग सम है कोण डी सी ई के। तो यहाँ पर कोण ए बी ई, कोण ए बी ई ये सर्वांग सम है, ये सर्वांग सम है कोण डी सी ई के, ये वाले कोण के, कोण डी सी ई के, क्योंकि ये दोनों हैं एकांतर कोण। तुम चाहते तो यहाँ पर इस बी सी को अगर हम थोड़ा लंबा खींचते तो यहाँ पर जो ये वाला कोण है वो ये वाले कोण के बराबर भी होता संगत कोण के द्वारा, और फिर ये दोनों कोण भी बराबर हो जाते ऊर्ध्वाधर शीर्ष कोण के द्वारा। तो किसी भी तरह से तुम कर सकते थे। तो अब अगर तुम यहाँ देखो तो इस त्रिभुज में ये हरा कोण, ये नीला कोण और ये भुजा, और इस त्रिभुज में भी ये हरा कोण, ये नीला कोण और ये भुजा, ये तीनों सर्वांगसम हैं। तो ये दोनों जो त्रिभुज हैं ये सर्वांगसम हो गए। तो मैं यहां से शुरू करता हूं हरे से, तो बी ई ए, यानी कि यहाँ हमें मिल रहा है कि जो त्रिभुज है, त्रिभुज बी ई ए वो सर्वांग सम है। यहाँ पे भी मैं हरे से शुरू करूँगा तो हरा, नीला और फिर ये सफ़ेद, तो सी ई डी के, यानी कि ये त्रिभुज सी ई डी के सर्वांग सम है कोण कोण भुजा कसौटी से। तो ये दोनों त्रिभुज हमें सर्वांग सम मिल गए कोण कोण भुजा कसौटी से। तो इनकी जो संगत भुजाएँ होंगी वो तो बराबर ही होंगी। तो यहाँ पर अगर तुम देखो तो यहाँ पर हम ढूंढ रहे थे इस BE और CE को। तो यहाँ पर अगर तुम देखो तो ये जो BE है वो तो इस CE के बराबर है। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि जो BE है वो सर्वांग सम है या बराबर है CE के, क्योंकि ये संगत भुजाएँ हैं सर्वांग सम त्रिभुजों की। तो हमें मिल चुका है कि जो BE है वो बराबर है CE के। तो सीधी सी बात है कि जो बिंदु E है वो BC का मध्य बिंदु है।